लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर एक और जहां अब सभी पार्टियां तैयार हो रही हैं, तो वहीं एनडीए में सीट बंटवारे के बाद अब महागठबंधन में भी सीटों का बंटवारा हो चुका है। ऐसे में Congress की टेंशन बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि Congress को कई ऐसी सीटें मिली हैं जहां पर उन्नीस सौ चौरासी के बाद से पार्टी ने जीत नहीं हासिल की है। विरोधी दल बीजेपी ने भी सीट बंटवारे पर तंज कसा है। बता दें, बिहार में Congress की सबसे मजबूत सीट किशनगंज रही। इस सीट पर लगातार Congress को जीत मिलती रही है। पिछले चुनाव 2019 में यहां से Congress के मोहम्मद जावेद को जीत मिली थी। कटिहार सीट पर भी Congress को कई बार जीत मिली थी। ऐसे में आपको बता दें कि 2014 में Congress छोड़कर तारिक अनवर ने एनसीपी से यहां जीत दर्ज की, लेकिन अब फिर से एक बार वो Congress के साथ आ चुके हैं। ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो जीत हासिल करेंगे। इधर सासाराम सीट Congress का गढ़ माना जाता है। यहाँ Congress के जगजीवन राम लगातार कई बार सांसद रहे हैं, तो वहीं अंतिम बार 2004 और 2009 में Congress की मीरा कुमार को यहाँ जीत मिली थी। अभी Congress भागलपुर में बात करें तो तीन दशक से Congress को भागलपुर में जीत नहीं मिल सकी है। यहाँ से अंतिम बार उन्नीस सौ चौरासी में भागवत झा आजाद ने लोक दल के जागेश्वर मंडल को हराकर जीत दर्ज की थी, लेकिन उसके बाद यहाँ पर Congress नहीं टिक पाई। मुजफ्फरपुर में भी Congress के ललितेश्वर प्रसाद शाही को जीत मिली थी। इसके बाद से वहां कभी Congress को जीत नहीं मिल सकी। महागठबंधन की बात करें तो उन्नीस सौ अंठानवे में राजद की ओर से जय नारायण प्रसाद निषाद को जीत मिली थी। समस्तीपुर से Congress के रामदेव राय को लोकसभा चुनाव के दौरान जीत मिली। वहीं कई ऐसी सीटें हैं जहां पर उन्नीस सौ चौरासी के बाद से Congress ने जीत हासिल नहीं की है। ऐसे में सीट बंटवारे में Congress को उन सभी जगहों पर सीट देना Congress की टेंशन बढ़ा रहा है, क्योंकि ऐसे में Congress के लिए अब जीत हासिल करना और भी मुश्किल है। इधर बीजेपी की तरफ से भी इसे लेकर तंज कसा गया है। Bureau report, news PR live, Patna.